Hello friends, welcome to Super Technicals. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे केवल एक परसेंट चार्ज देके अपने bank account में अपने credit card का पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आपको रिवॉर्ड्स पॉइंट्स भी मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम प्ले स्टोर पे लिखेंगे, सर्च करेंगे प्ले स्टोर ओपन करके easy my deal, easy my deal लिख के एप्लीकेशन को हमको सर्च करना है। काफ़ी ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, मेड इन इंडिया एप्लीकेशन है। तो चलिए ये मैं लिख लिया और इसको मैं सर्च कर ले रहा हूँ। तो देखिए ये वाला जो है, ये वाला मैं इसको हाईलाइट भी कर दे रहा हूँ, आपको ये वाली एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। चलिए टैप करते हैं, ये वाली एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन पर। और इंस्टॉल होने के बाद आपको स्टेप बाय स्टेप मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा। चलिए फ्रेंड्स, ये इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ टाइम लगेगा। अब चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करेंगे तो देखिए आप यहाँ पे लेट्स गेट स्टार्टेड के ऊपर सिंपली आपको टैप करना है। इसके ऊपर आप टैप करेंगे, इसके बाद आपको देखिए यहाँ पे आपको गूगल से भी लॉगिन कर सकते हैं, फेसबुक से भी लॉगिन कर सकते हैं, जिससे भी आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन के ऊपर आप टैप करेंगे और इसके बाद आपको यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आपको फिल करना है। जो भी मोबाइल नंबर आप यूज़ कर रहे हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे, उस पर एक ओटीपी आएगा। ये ओटीपी आपको सबमिट यहाँ पे कर देना है। ओटीपी को सबमिट करेंगे। चलिए सबमिट किया। अब आपको यहाँ पे एम पिन बनाने को बोलेगा, जैसे हम गूगल पे फ़ोन पे में बनाते हैं, फोर डिजिट का एम पिन बना लेंगे और एक बार फिर से दोबारा इस एम पिन को यहाँ पे रिपीट कंफर्म एम पिन में बना लेंगे। इसके बाद आपका ये अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब सबसे पहले आपको ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स करने के लिए आपको केवाईसी करनी पड़ेगी। तो इसके लिए आपको ये जो नीचे मोर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आप टैप करेंगे। तो चलिए टैप करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको केवाईसी और विदाउट केवाईसी में देखिए एक केवाईसी का ऑप्शन आ गया। इसके ऊपर हम टैप करेंगे तो आपको दिखा रहा है कि आप केवाईसी नहीं करेंगे, नॉन केवाईसी में क्या होगा, मिनिमम केवाईसी में क्या होगा, फुल केवाईसी में आपको टोटल डिटेल दिखा दे रहा हूँ। इस प्रकार आप चेक कर सकते हैं कि आपकी ट्रांजैक्शन लिमिट्स क्या होंगी। तो आपकी जो मिनिमम केवाईसी होगी वो पैन कार्ड से होगी और फुल केवाईसी आपके आधार कार्ड से होगी। केवाईसी करने के लिए यहाँ जो ऊपर व्यू डिटेल का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप टैप करेंगे। जैसे ही टैप करेंगे आप तो आपकी डिटेल्स अगर उसी मोबाइल नंबर से आपका होगा लिंक, सब कुछ पैन कार्ड आधार कार्ड, तो ये डिफ़ॉल्ट से ले लेगा, नहीं तो आप इसको फिल करके सबमिट करेंगे रिक्वेस्ट को। तो चलिए अब यहाँ से चलते हैं, केवाईसी मान लीजिए हमारी हो गई है। अब यहाँ से हम बैक चलते हैं और बैक चल के यहाँ पे होम पेज पे आपको यहाँ पे एजुकेशन फ़ी वाला ऑप्शन चूज़ करना है, क्योंकि एजुकेशन फ़ी पे बैंक एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेते हैं, रेंट पेमेंट में बैंक एक्स्ट्रा चार्ज लेते हैं। तो हम एजुकेशन फ़ीस का ऑप्शन यहाँ पे चूज़ करेंगे। अब यहाँ आपको ट्रांसफ़र to bank account और यूपीआई के ऊपर टैप करना है और इसके बाद आप यहाँ पे आगे पेज में यहाँ पे टिक लगा के येस के ऊपर टैप कर देंगे। चलिए कर देते हैं टैप यहाँ पे। अब यहाँ देखिए आप यूपीआई में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और bank account में, तो यूपीआई की लिमिट पाँच हज़ार है। bank account हम यहाँ चूज़ करेंगे, एंटर बैंक डिटेल के ऊपर टैप करते हैं। अब यहाँ आपको बैंक डिटेल आपको फिल कर देनी है।
bank account number और उसके बाद री एंटर करेंगे bank account number, IFSC code और सामने वाले का नाम, जो भी आप अपने घर का किसी मेंबर का यूज़ कीजिएगा, अपना मत कीजिएगा, ठीक है। अब प्रोसीड करेंगे तो ये कंफर्मेशन के लिए एक रुपया आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र करेगा। देखिए ये ट्रांसफ़र कर दिया इसने। अब इसके बाद आपको ट्रांसफ़र करेंगे, तीन ऑप्शन मिलेंगे। तो इसमें पहले और दूसरा फर्स्ट टाइम में अनलॉक नहीं होता है, नीचे वाला ही अनलॉक रहता है। तो मैं वैसे बता देता हूँ कि पहला वाला जो आपका क्विक ट्रांसफ़र है, तीन से चार घंटे में ये ट्रांसफ़र हो जाता है। और दूसरा ले, लेजी ट्रांसफ़र में आपको नेक्स्ट वर्किंग डे में आपको पेमेंट मिलती है और जो स्लो ट्रांसफ़र है उसमें सेकेंड वर्किंग डे में आपको पेमेंट मिलती है, जिसमें एक परसेंट लगता है। तो मैं इसको सेलेक्ट करके आगे हम मैं प्रोसीड करता हूँ। चलिए अब यहाँ पे मैं credit card की डिटेल यहाँ फिल कर दूँगा, कार्ड मंथ एक्सपायरी, ठीक है, ये सब डालने के बाद आप आगे प्रोसीड करेंगे। तो जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे आपको जो भी आपने credit card यूज़ किया होगा वहाँ ओटीपी आएगा और ओटीपी आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपकी रिक्वेस्ट चली जाएगी। देखिए ये आपकी रिक्वेस्ट प्रोसेस में है, तो फर्स्ट टाइम में आपको वेट करना है जो भी इसका वर्किंग डे है और आपकी पेमेंट ट्रांसफ़र हो जाएगी। और आपको बस यही ध्यान देना है कि आप जो bank account फिल करेंगे एकदम कंफर्म bank account फिल करेंगे, कोई भी मिस्टेक नहीं करेंगे। फ्रेंड्स यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.